Hello students, how are you all? देखे, आज जो हमारे पास में जो topic चल ला था topic क्या था हमारे पास नहीं हमने topic बढ़ा था equations of notions को निकालना जिखाता graphical method से और साथ में calculus method से आज जो हम उसी के questions देखेंगे नमेरिकर से देखेंगे हमारे पास में questions दिया हुए आज एक train है उस train की velocity is split है यानि इनी से लिए क्या करिया है वह constant rate से एलफा एज जो है initial acceleration जो हो origin से चल लिए फिर उसके बाद में यानि की 0 से भी square हो यह पिर उसके बाद में क्या करा है और इमेज constant होगी है और पिर उसके बाद फाइनली जो है 0 से क्या होगी है constant यह एक्सलेशन उसका फिट से constant होगा जिसके value कितनी है बीटा तो यहां पर इसमें पूछा है कि बताइए total कितनी distance covered की जाएगा total distance x तो आपको एप्रोव परके दिखाना है कि जो time की area जाएगा सबसे पहले सबसे पहले जब भी पार्टिकर क्या कर रहा है initially accelerate कर रहा फिर को समय तो constant speed से जाता है फिर डी accelerate कर जाता है तो यहां पर क्या कर रहा है initially जब यह O से A तक accelerate कर रहा है यानि speed इसकी क्या और होड रही है इस side हम values टिलेंगे इस side हमारे पास में क्या दे हुए time के लिए जीरो से वी यहां 0 initial speed क्या थी जीरो थी और फिर final speed क्या होगी इसकी भी यहां पर B speed है और फिर उसके बाद में क्या कर रहा है यह de accelerate करना सुरू कर दिया जहां पर इसका डी acceleration की value कि नी दे रखी है पीटा की बन है तो यहां से पुछा क्या है कि आपको क्या करके दिखाना है total time जब लेगी यह O से इस point आगमान लो यह A point यह B point यह C point O से C तक जब गई है तो total distance total distance x कवर की गई है और यहां पर total time जो है वह आपको यह proof करके दिखाना है P is equal to xyb plus vy2 into 1 by alpha plus 1 by beta तो हमें इसको proof करके दिखाना है तो देखे कैसे proof करेंगे इसके लिए हम सबसे पहले क्या लेंगे O से A जबी क्या कर लिया है accelerate कर लिया है उस case के अंदर time कितना लिया है ठीक है तो सबसे पहले हम excel lesson कैसे कितने काते हैं यानि slope जो है velocity time graph का from the graph from graph o to a slope of velocity time graph क्या देता हम एक excel lesson देता है excel lesson किसके इक बलाए तो यह आपके पास slope जो आएगा वो किसके इक बलाएगा यानि alpha is equal to 10 of theta angle theta बना है तो यह theta किसके इक बलाएगा है perpendicular upon में base तो यह मानलो आपके पास d point है यह आपके पास e point है alpha is equal to 10 of theta theta आपके पास यह angle है यहां से हम क्या बताएगे क्या जाएगा ae upon me oe a-e जो है यह क्या आपके पास velocity दे रखिया और o-e जो है वो आपने क्या निकालना है यानि कि आपके पास ने जो velocity देखो यह आपके पास में a-e जो है वो क्या है velocity और o-e हमारे पास time दिया हुआ नहीं है तो यह o-e जब o-e जब o-e गया है तो इस case में time जो लिया है o-e हमें क्या देगा time देगा और इस time की value क्या होगी by alpha एक तो इस नमबर first ठीक है similarly जब हो क्या करें d accelerate करें b to c गही है तो उस case में time कितना लेगी वो भी हम इसी तरह से निकालेंगे velocity time graph निकालें तो beta is equal to आपके पास में क्या जाएगा b d upon me c d या d c ले लो d c की value क्या जाएगी d c is equal to b d कि किसके इगल है b upon me इसको equation number second तो हमने क्या निकाला जब वो accelerate करें उस case में time निकाले जब वो accelerate करें उस case में time निकाल दिया अब यह क्या कर रहा है total जब o a b c जब यह move कर रही है तो वैलो उसके time गिराख के अंदर वेटा हम क्या बताता है total distance वो आती है कि कितना area covered की है उस object ने ठीक है तो यहां से हम क्या निकालेंगे हमें निकालना क्या है distance तो यहां पर हम क्या लिखेंगे total distance covered by an object when it moves from o to c जब वो o c c हमें क्या निकालना है क्या लिखेंगे distance travel by train when it moves from o to c तो o से जब c गई है उस केस में हमारे पास में जो distance आएगी किसके ही को लाएगा area covered जो किया गया है area किसके आएगी trapezium का area covered in the trapezium आपके पास 7 भी है trapezium की और trapezium का area क्या होता है 1 by 2 into some of parallel sides parallel sides क्या है a b plus me o c और बीच में उनके बीच के distance distance आप क्या ले लो a e plus me o c किसके इकवल है o e plus me e d plus me d c into me a e x is equal to 1 by 2 into me 2 e d plus o e plus me d c or into me a e a e a e किसके इकवल है a से e b के इकवल x हमारे पास क्या गया v y 2 2 e d e c d e e y alpha d c y beta तो हमने निकाल दी x e d के वैले निकाल ले यहां से तो यह आपके पास में क्या आजाएगा इसको हम क्या करेंगे कि हमारे पास में क्या आईए यह टोटल डिस्टंस आईए कि इस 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 डिस्टंस को निकालने लिए हम क्या करेंगे यहां से कि 2 2 x by v minus v by alpha minus v by beta e is equal to 2 e d e d की value जो है एक राफ में मिट आरहीं यहां से e से d की value जो आएगे वो किसके equal आएगी e d 2 x by v e minus v by alpha minus v by beta e 1 by 2 2 लगा होता है 1 by 2 e से d हमारे पास क्या आगया 1 by 2 into a 2 x by v minus v by alpha minus v by beta यह e से d कौन सा पाहिम है आपके पास में जब हमने ग्राफ लेखा था आपके पास में object ऐसे आपके एक्सेलरेट कर रहा था पि इसको मैंने ओ नाम इसको a इसको b या c और यह मैंने d ले रहा था यह मैंने e ले रहा था तो यह e से d यह वड़ा time निकला है अब total हमें time क्या दिखाना है total time बताना है कि आपके पास में total time किसके equal आएगा अब total time दिखाएंगे तो total time किसके equal आएगा t is equal to o e plus mean ed plus dc o e की value क्या है हमारे पास में by alpha e से d कितना है यह हमने निकाल यह value put करेंगे solve करेंग इसको तो देखिए e से d रखो यहां पर 1 by 2 into main 2 x by b स्को साथ multiply कर रहे हूं minus v by 2 alpha minus v by 2 beta and d से c d से c आपने निकाल रखाएंगे किसके equal है my plus mean v by beta और e निकाल अपने v by alpha ठीक है फिर e से d निकाला अब इसको हम solve करेंगे ति हमारे पास में क्या आएगा तो से 2 x y v minus आपके पास देखो vy by 2 alpha यहांपे vid by alpha öl्सीость म क्याल के एगा Got तो 2 v minus v यांए क्या आएगा आपके पास में by by 2 alpha बचेगा तो यहां पे हम क्या लिखिएंगे plus कर देखो यहांसे 2 alpha common लेटो Мड़ा यह देखो आपके पास में क्या ऐगा यहां से आपके लिख सकते हैं प्लस में v y alpha माइनस v y 2 alpha plus vy beta माइनस v y 2 beta और अब इस फाव सोड़ करेए x y v plus में 2 alpha तो यह हमारे पास में क्या बन गया 2 v इक है माइनस v plus में 2 beta 2 v minus v थो इतना टाइम कवर करेंगी करेंगे क्य проблема करेंगी नहीं पीद्ग तो आपको दिखाना है कि तो आपको क्या प्रूब करके दिखाना है इतना टाइम लेगी तो हम क्या करेंगी इसके लिए सबसे पहले टाइम निकलेंगे कितने टाइम निकल यहां से तो तो यहीं से किराब से निकल सकते हैं उसका एक्सलेशन निकाल सकते हैं बीटा टाइम को निकालने के लिए हम क्या बताएंगे कि जब यह क्या करा यह जो एरिया किया गया है लिए फ्र प्रप्र निस्टन्स ऑड़े में कालने के लिए उसको निकालने के लिए उसके क्या बताया भी जो इन तो देखो आपके पास में यहां से जो वैली ओए थी यह मैंने रख रहा यहां पर यहां पर इनको इडी दोपर आ रहा है तो इसको ट्वाइस रख दिया मरुअट से अवागे श्यक्त पस्केली मरुत यहां से अ पहले रहा है यहां आपके प्रूफ इसम करने हैसे हमें चीओ लिएद करता ह्याया और वहाद चाहिए इस ब्रूफ और शुरूर के दिखाना यहांते हैं एक लिए प्रूफ दिखाना था ग्राफ धिया मोटेर, छो निहा निकालनाए है, इस निकालको को नंधाए, पूछ को नसों है, डिस्टेंस को हो का निकालना भीं है? जो निकाल सकते हैं your corrections एर्या कोड्य पार्टिकल्स घ्राफ सबसेह बात करते हैं वह किसो एक pressures किसको लाइए distance covered by object का से का तक in 0 to 10 seconds तो क्या आएगा area covered की खुल आएगा area covered in velocity time graph तो area covered किस थीगो देखो ट्राइंगल बन रही है वीचे एक ट्राइंगल बन रही है और एक यह जब भी हम distance लेते हैं आपके पास में चाहिए और पोस्टी एकसिज में चाहिए नाइए इसकी प्लस में 1 by 2 6 to 8 यानि 2 का इंटर्वल है इनकी बीच में तो और यह कितना है पीस और इसका देखो यहां से यहां तक 10 सही तो यहां पर हम क्या रिखेंगे प्लस यह देखो आपके पास में क्या है और यह कितना है कितना आगे विटा थी सिस्टी प्लस 20 प्लस 20 तो हैंडर्ड मीटर के आगी डिस्टांस को और अगर डिस्टेस्मेंट की बात करता हैं कितना जाएंगा इस्टेस्ट्र मीटर अउझे सब्सक्राइगा और क्याकर स्वेड़ीन केंडर्ड मीटर केंडर्यों कि देखिए आपके पास क्यों सना एक गोल्ड को जो है 90 मीटर की हाइट से क्या क्या गया है ठीक है इच और नियुक्त के एक प्राइब करती है अपनी किसी और यहां पर क्या करना है कि आपको जीरों से बारा थे तो जब उसमें 0 से 12 सेंड तक स्पीड ली है तो वह स्पीड क्या होगी है पहले वह स्पीड निकालेगी और तभी हमारे गिराफ प्लोट हो सकता है जब हमारे पास स्पीड होगी तो देखिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं वैं बोल इस रो प्रॉम में हाइट जब भी हमने क्या बताया था किसी भी बोल को फ्रीली फोल कराते हैं तो उस केस में आपके पास में निसे इस वीडिया निक्या है जी हो है कि हाइट से चुड़ है कि अब निक्या हो गया तो सबसे पहले हम देखेंगे जब वो नीचे की तरफ आरी है और इस प्रीड से आ रही है तो पहले हम क्या निकालेंगे हां से एक टाइम निकालेंगे इस टाइम निकालने के हम क्या करेंगे यानि की फॉर्मला ने पड़ा था एस इजी इवर टू यूटी प्लस में हाफ एट इसके ठीक है तो आपके पास में इनी से स्पीड जीरो है एस कितना है 90 तो यह 0 प्लस में हाफ इंटू में 9.8 इंटू टी स्के तो यह हमारे पास म यहांसे आपके पास में फर्टी फोल्वे जाये गा जाएगा थी और इस वर आइन को थाइंकर लिए तो यह हमारे पास इतना टाइम लिया है और जब इसने इतना टाइम लिया तो जब ग्राउन कर टाकर आए गिए तो किस स्पीड से आके टाकर अ कि पहले आपकर निकाले हैं ौई कि तो यहा इंटे आइंटे मीचिए है। आपने इस एसी बोर्ड़ को टो यहांसे दूम क्या निकाले किस टीघ्ट निकाले हो यहां से यहां 어떻 day जरत गिश्यो एकपाइब नीर। झालिट जो प्रृ आपके पास में जूम्त जुआ 1944 इन अब इसको करते हैं यह मैं हमारे पास है लगवग आती है वेलियो आएगी 42 मीटर पर सेग़ यह इतना बताएंगे 42 मेटर पर सेग़ इस तो क्या होता है इस किया क्या बिटाई है यह जहीं है जब बॉटकराई है तो इसमें अपने जू स्पीड है वह क्या कर दिया बंट एंट इसमें लोज कर दी है ठीक है तो यहां पर हम क्या बताएंगे कि जब यह ग्राउंड में स्ट्राइक करेगी तो वी डैस की वैले क्या हो जाएगी 110 यानिकि जो आपके पास वी थी उसकी 110 यानिकि वी कितना है वन बाइट एंट इंटो 42 तो 4.2 कि सेकंड क्या कर दी की कि फों में साउंड की फों में क्या कर दी बाँंट होगी ऑपके पास में यहां से पहका था ट्था आ दे ओग्ल में यहां से तो यहां ये बी जोए कितनी थी 42 और वी डैस की वैली ब्धार वी डैस की वैली देखो हमारे पास में कितनी आरह रहे है 4.2 इसने लोग तो वी दिसने 42 मीतर पर सेकंड ती और वी डास इसने सांट टी फो में लोग तर डिक नहीं 4.2 तो अब बची कितनी तो वी माइनस वी ड़ाय जो हमारे पास में 42 माइनस 4.2 तो जब आप इसका करते हैं तो यह दो आप siya9.8 आसपास आजाएगा, फिक है, 42 में से आप ही सब्ट्रेट करेंगे, 4.2 तो ही हमारे पास में 8, 11 में चार गे साथ 47.8 आएगा बिटाईगी, फिक है, 37.8, तो यहां पे हम क्या बताएगी, कितनी स्पीड से बाफिस क्या होगी, रिबाउंस होगी, फिक है, तो अब यह बोल कह यहां जाएगी, उपर की तरह जाएगी, फिर से, रिबाउंस होगी, 37.8, तो यहां पे हम क्या बताएगी, इसकी जो नेट स्पीड बची, नेट स्पीड, 9, 4, रिबाउंस, विद ए स्पीड, 37.8 मीटर पर साइकिन की स्पीड से भी क्या होगी, यहां से टकरा करके, टकरा के बाद इतनी से स्पीड से क्या करेगी, रिबाउंस होगी, इतनी परसेंट तो यहां से टकराने के बाद अब यह बोल कहा जाएगी, फिर से ऊपर जाएगी, इतनी हाइट तक जाएगी, इतनी हाइट तक जाएगी, इतनी हाइट तक जाएगी, इतनी हाइट तक जाएगी सब्सक्राइब और यह जो फाइनल स्पीड थी यह सब्सक्राइब तो अब यह कितनी हाइड तक गई है कितना टाइम लेगा है अब यह सब्सक्राइब करने जब यह जो पर कितना टाइम लिया है और किस पीड इसे गई है तो पहले हम क्या लेंगे उसका टाइम निकालेंगे ठीक है जब इसे देखो जो अफ्दी कोई बोडी बोल उपर से नीच जाती है यह सपड़ कर भड़ती है जबस नीचे से इसपड़ कर ऑगी क्यों टिक टिकरीज होगी चुकि एक सब्सक्रिस वहां पर नेगेटीव तो इस देखेंगे वहन नाग बोल बैंगर दों रिबाउंस एंड मूस वी दे स्पीड स्पीड ओफ 37.8 मीटर पर सेटी तो क्या होगा वी जी कोल टो यू प्लास एटी होता है वी आई स्पाइंट पर क्या होगा उपर की तरफ जारी विद अप्वाड मोसन है मूस आपको लिख दो है पर की तरफ जारी आपको अडमोसन हो रहा है पहले वाड़ा केस में डाउं हो आए थी अब यहां पर वी क्या हो गया जीरो यू हमारे पास में क्या दिया 37.8 और जी की वैलिए क्या होगी तरफ जारी 9.8 और टाइम हम निकारे में आजी तो टाइम की वैलिए कितनी आजाएगी 37.8 अपन 9.8 तो जब आप इसको सोल करते हैं यह टाइम आएगा 3.9 सेकंड तो टोटल टाइम क्या हो गया देखिए पर टाइम कितना ले रहा था बैटा आपके पास में इसने बूले 0 से 12 सेकंड सक तो फर्स केस में देखो कितनी टाइम से है 4.2 अब टकराके फिर उपर गई तो कितना टाइम लिया 3.9 और जिस टाइम से गई तो इतना टाइम मीची आएगा तो आपके पास में क्या हो तो इसना ही टाइम कहां लेगी बूल अब निचे आएगी तो टाइम यहां पर भी क्या होगा 3.9 यह टाइम इतना ले रहा था 4.2 सेकंड तो ने टाइम क्या होगा टी इस इक्वार टू 4.2 प्लस 3.9 प्लस 3.9 तो 9 9 18 और 2 20 तो यह निदि 12 सेकंड आ गया हमें क्या करना थ तो इहां पर यह हमारे पस में क्या झाला था रहुत है कि यह फिरंद दी अनलोगे था यहां से घ्रें रहून 9.8 और time कितना ले रही तो इस case में velocity निकालो तो यह कितना हो जाएगा A की value 9.8 और time कितना है 3.9 seconds तो यहां से हमारे पास में क्या जाएगी यह speed आजाएगी 9.8 को जब आप 3.9 से क्या करते हैं multiply करते हैं तो हमारे पास में यह जुग है क्या जाएगी Speed आजाएगी ठीक है तो यह speed से ही नीचे की तरफ आएगी और time तक आते आते कितना ले ले लेती है यह 12 seconds यहां से चली थी 4.3 यहां पर 3.9 उपर 3.5 नीचे 12 seconds अब हमें क्या करना है इसका ग्राफ लोट करना है किक है तो ग्राफ देखें जी तो अब जीरो से 12 seconds के बीच में ग्राफ हम फ्लोट करेंगे तो देखें क्या जाएग पास important क्यों सान है पाट है क्यों सना आया है एक्जाम में very important है NCRT क्यों सन ही तो देखें अब हम इसका ग्राफ देखेंगे तो ग्राफ देखों कैसा आएगा किस के बीच में speed और time के बीच में सबसे पहले हम लेंगे जीरो यहां पर इस बीड जोंग ले रहे हैं 10 20 30 40 50 जब भी बोल उपर से निचे की तरफ आ रहे है तो इसकी बढ़ती है डाउंवर्ड मोसन में स्पीड हमें से क्या होती इंक्रीज होती है तो यानि की ऑपजेक्ट बोल जो है वो यहां से यहां तक यानि कि कि इतना टाइम लिया 4.2 सेटेंड यह 4.2 ले लिया और कितने स्पीट इसके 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 अंदर 42 मेटर सीरे को यह तो लोग क्राइज जब करती है तो यहां पर हम सबसे पहले देखेंगे 42 मेटर तक यानि इसके सामने जोस्टे लोग यह तो यह तो यह तो आप यहां से तक राकर के वापिस आती है यह कितनी स्पीड लोस कर देती है यह 30 यानि कितना था 37.8 पॉर पॉइंट पॉइंट लिया थे यहां से तो यह जो स्पीड बचाएगी यह अब उसके बार मिया के पाद में फिर से क्या हुआ है यह वह वह जो आ उपर की तरफ वारिया अब जब लूपर की तरफ जाएगी तो स्पीड क्या होती है यानि टिक्रीज ओगे तो यह एगों पर से तो 4.2 में 3.99 को रोगे कितना आजाएगा आपके पास 9211 चैपन साथे काट याने की 8.1 यहां पर 8.1 पर यह जो है बोल यह किस तरह से रिटार्ड करेगी तो यहां पर स्पीड कितनी थी यह दखो इनीशियल केज में यहां पर 42 मिटर पर सैकिंड थी फिर यह फर्स्ट पोल कि अध्य है और टाइम यह वह फिर उसके बाद में 8.1 पर यह जाने के बाद पिर नीचे इक तरफ निटर पर आईगी फिर से स्पीड उसके क्या होगी बढ़ेगी फिर और उसके निकालने के लाएं कि स्पीड से देखो यहां से निकाल लेंगे वैने बताए थे निकाल ल तो इसको हम करेंगे multiply speed निकाल जाए को कि velocity is equal to v is equal to u plus 80 था highest point पे जाएगी तो u आपके पास में क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा और यहां से u क्या हो जाएगा 80 के एक्वल तो u is equal to minus 80 तो यहां से 9.8 into 3.9 तो यह हमारे पास velocity देगा अब यहां से हम निकालेंगे 3.82 यहीं speed से आएगी यह 3.82 यानिकि आपके पास में यह आजाएगा बेटा इसके इसके अंदर यह 38.82 speed से आएगी इसके तरह जाएगी तो यहां से यह जो है यह बोल इसी तरह से उपर जाएगी इसके आसपास और कितने टाइम में यह यहां पर 8.1 में 3.9 एड करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 12 तो इस तरह से यह बोल क्या करेंगी ग्राफ जो आएगा वह आपके पास में इस तरह से गाफ आएगा देखे दोनों चीज पूछी थी आप सिर टाइम भी पूछा था क्या आप देखे देखे लिए तो मिन वह प्रिश्टाइम के भी प्लोट किया लें देखे पी आपके पास में इस गिराफ दीयाओ से दो चीज़े कुछी है पहला क्या कुछ ए दिस्टेंस लता ही और दूसरा क्या पूछा एजरी पेले आपने के दों से पहले हैं सबसे प तो यह आपके पास इतना गया 60 meter distance आगी, अब average speed क्या होती है, वो है आपके पास में total distance upon total time, total distance 60 is total time, तो 6 meter per second आगया, first case के अंदर आगया, second case में बूल रहा है कि आपके पास में 2 से और 6 seconds के बीच में, यानि 2 meter 2 second ही है, और 6 seconds आपके पास यहां 3 है, तो 2 से 6 के बीच में जो है 2 से 6 seconds के बीच की आप क्या निकाली है, distance बताईउ हो, और साथ में इसकी average speed के यह सी से निकाली है, सबसे पहले हम क्या देखेंगे, दो से पान्स के बीच के distance निकालींगे... प्र पांज शे के बीच की डिस्टांस निकालने के लिए एस विजी फोल्ट क्या होता है यूटी प्लस अफ़ अच्वेट इसके लिए क्या चुहिए यानि कि आपको ए ची यह साथ में स्पीड चुहिए है तो सबस्पेंगे अब देखेंगे यहां से क्या चलाया है जीरो से हो से इसके स्पीड क्या है क्योंकि जैसे स्पीड की तरफ जायरहा है यह स्पीड क्या या उट जारे है तो इस एक्सलेशन को कैसे निकालेंगे तो देखें बटा स्पीड टाइम किराप है यहां से ओ ए सीड जो ट्रेंगल बंगे यहां से आप क्या निकालेंगे एक्सलेशन ठीक है हम साइकेंड पार्ट कर रहे हैं वैं ऑब्जेक्ट एक्सलेट्स अप्पास में एक्सलेशन क्या होताँ अपिके पास में इसको लगा जै। तो यहां से हमारे पास में क्या जाएगा इसका 12 अपॉंट में 5 करेंगे तो आपके पास में 2 पॉंट है A is equal to 12 by 5 तो कितनी आ जाएगे यानि 2 पॉंट है 54 पॉर आगे ही मेटर पर सेकंड के अब उस केस में 2 सेकंड से पास इसकी स्पीड क्या हुए है तो यहां पर हम स्पीड देखेंगे 20 इकोल टो यू प्लाइटी इनिशियल की से चलाएगे रह से चला है तो यू क्या हो गया जी रू एक ही वैल्यू हमें क्या निकाल करना है इस केस में इस्टन्स क्या होती है यू क्या है यह है यह हम प्लाइट आप्स और टी आपके पास 3 इंटू 3 तो यह हमारे पास में क्या जाएकि डिस्टेंस आजाएं और इस डिस्टेंस को जब हम सूल करते हैं कितनी आती है 25.5 जो है यह हमारे पास में 2 के इक ग्षावल आती है तो 22 24 पॉइंट यानि वैल्यो आती बिटा 25 पॉइंटे टू मीज़र डिस्टेंस आ जाएगी 2-5 बीच में अब हमें क्या कितना है यह 5-6 के बीच में निकाल नहीं है तो अब यहां से क्या करें रहा है तो आप से केस लिखेंगे यह तो कहां से ओसे करा था अब जेक्त रिडार्ड डिटार्ड पारे व वह जो पाइनल फिड़ होगी या ने की इस वाइनल स्विड़ होगी क्या करें एक्सेल निकाल लो एक्सेले सन फिन कालो विटॉप ने काल लोघ्स लोप क्या आएगा बारा बेटे पांच तो यह आपके पास 2.4 आगया और यह क्या सा होगा नाइटी तो किट क्या करें डिटाड़ करें नीची थरा तो हमारे पास यह आगया अप डिस्टेंस निकालेंगे दिस्टेंस क्या एगा यहां पर 12 ताइम कितना है पांच से चे के बीच में तो यही वन प्लस में हा पास में 10.8 यहां से यहां तक कि डिस्टेंस हम निकाल चुके है कितनी हैगी 25.3 और यह डिस्टेंस यहां पर निकाल चुके जो 10.8 है तो प्लस में दूसरा कितना है 10.8 तो यह हमारे पास में आ जाएगा 1,6 यानि इतनी डिस्टेंस आ जाए जो किसकी को लाएगी आपके पास में यह 36 आईगी बेटाई 36 मीटर डिस्टेंस यानि अप्रोक्सिमेट आप क्या बताएं देंगे 36 मीटर अब एवरेस स्पीड बुचिए आप एवरेस स्पीड निकाल तो कहां से 2,6 के बीच में तो टाइम कितना बचा चीर माइनस दो यानि च्यार और डिस्टेंस कितनी अच्छो तीस कितनी आ जाएगी नाइन मीटर पर सेकेंड आ जाएगी तो यह हम सेकेंड केस में लिखेंगे हम एवरेस स्पीड जो आएगी वो क्या जाएगी आएवरेस स्पीड 36.1 अपॉंड में 6-3 तो यह आपके पास 9 मीटर पर सेकेंड इसकी आएवरेस स्पीड आए जाएगी पीटा क्यों से आपके पास नहीं कि एक बच्चा जो एक स्ट्रेशनरी लिफ्ट के अंदर खड़ा है लिफ्ट भी किसमें है रैस में और उसके हाथ में क्या है एक पोल है उसने क्या किया उस बोल को उपर की तरफ थेक है तो जो लिफ्ट है लिफ्ट का जो अप जो इतने समय बाद बच्चा उस बोल को के एच कर पाएगा अपने हैंड के अंदर तो यानि कि आपके पास में लिफ्ट है इस बापर है यह जो यह बच्चा खड़ा है इसने क्या किया जब लिए तो इसने कितना टाइम लिया है और जब वापिस आई इतना टाइम नीचे कि आपके लिए तो टाइम आँए ने टाइम आट लिए यसें क्या बतार गाते हैं जब भी कोई बोल्ट उफर की तरफ जाएगी तो टाइम मौस टाइम पास वे क्टिकैने समय बाद वोल का इसके तो प्र इसकर रहेगा थाए नुन को आट कर देने स्बागे तो तो डोनो तो आपके पास 9.8 is equal to 49 आगया तो ट की वैल्य हमारे पास में कितनी आगी पास में कितना आगया तो फाइब सेकंड लेगा निचे से उपर जाने में 5 तो टोटर क्या हो जाएगा 10 सेकंड के बाद में वोस बोल को कैच कर पाएगा अभी इसी के अंदर दूसरा पार्ट हो दिया है अगर लिफ्ट क्या कर रही है यूनिफॉर्म मोसम से क्या कर रही है तो उसके मोसन के कारण बोल की स्विड पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो यानि उसकी जो स्विड रहेगी वही 49 मीटर पर सेकंड के स्विड से जाएगी ठीक है क्या क्या बताएंगे 10 सेकंड के बाद ही फिर से वो क्या कर लेगा उस बोल को क्या चाज कर लेगा